नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है पंद्रह अप्रैल सोमवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। congress के वरिष्ठ नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने रविवार को कहा कि भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र तो दिखावा है और असली घोषणा पत्र संविधान बदलो पत्र है। श्रीमती वाड्रा ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि गली गली राज्य दर राज्य भाजपा के नेता, भाजपा के प्रत्याशी संविधान बदलो पत्र लेकर घूम रहे हैं और भाषणों में बाबा साहेब के संविधान को बदलने की बात कह रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया कि देश विरोधी, समाज विरोधी, लोकतंत्र विरोधी ये सारे षड्यंत्र भाजपा पहले नीचे से ही शुरू करती है। शुरुआत में सबसे ऊपर के नेता जनता के सामने संविधान की कस्में खाएंगे, मगर रात में संविधान को खत्म करने की पटकथा लिखते हैं। बाद में पूरी सत्ता पाने पर संविधान पर हमला करेंगे। वाड्रा ने कहा कि बाबा साहेब का संविधान भारत की आत्मा है। हमारा संविधान देश के करोड़ों लोगों को सम्मान से जीवन जीने का हक देता है। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने लोकसभा चुनाव के लिए जारी भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र को ऐतिहासिक बताते हुए कहा है कि ये विकसित भारत का संकल्प पत्र है जो गरीब, किसान, युवा एवं महिलाओं को समर्पित है। उन्होंने घोषणा पत्र पर अपनी प्रतिक्रिया में रविवार को ये बात कही। उन्होंने कहा कि भाजपा ने संकल्प पत्र जारी किया जो गरीब, किसान, युवा एवं महिला को सशक्त करने का संकल्प है। पिछले दस वर्ष में महिला गरिमा एवं इसके नए अवसरों को समर्पित किया गया है और महिला शक्ति की नई भागीदारी कैसे होगी ये इसके लिए संकल्पित है। उन्होंने कहा कि संकल्प पत्र में है प्रधानमंत्री narendra modi की गारंटी, यानी पूरा होने की गारंटी। प्रधानमंत्री narendra modi ने आगामी पांच साल में विकसित भारत के चार मजबूत स्तंभों युवा, महिला, गरीब और किसान को सशक्त बनाने के संकल्प को दोहराया। रविवार को कहा कि जिनको किसी ने नहीं पूछा उनको मोदी पूछता है। यही सबका साथ सबका विकास का भाव है और भारतीय जनता पार्टी इसी आधार पर देश को विकसित भारत बनाने के लिए कृत संकल्प है। पीएम मोदी ने यहां भाजपा मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में लोकसभा चुनावों के लिए भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र मोदी की गारंटी संकल्प पत्र 2024 को जारी करते हुए कहा कि अगले पांच वर्षों में सुधार, प्रदर्शन, परिवर्तन के मंत्र पर आगे बढ़ते हुए हम और भी तेज गति से प्रगति करेंगे। उन्होंने कहा कि पूरे देश को भाजपा के घोषणा पत्र का बेसब्री से इंतजार रहता है। इसकी एक बड़ी वजह है पिछले दस सालों में भाजपा ने अपने घोषणा पत्र के हर बिंदु को गारंटी के तौर पर लागू किया है। राजस्थान में दो चरणों में आगामी उन्नीस एवं छब्बीस अप्रैल को होने वाले लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री narendra modi, मुख्यमंत्री bhajanlal sharma, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, पूर्व मुख्यमंत्री ashok gehlot एवं vasundhara raje, पूर्व मुख्यमंत्री सचिन पायलट, सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, congress के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी, चार केंद्रीय मंत्रियों, कई पूर्व मंत्रियों, विधायक एवं पूर्व विधायकों सहित कई लोगों की चुनावी साख दांव पर लगी है। इसी तरह राज्य में इस चुनाव में आधा दर्जन से अधिक सांसदों, इतने ही पूर्व सांसदों एवं प्रदेश के पूर्व मंत्रियों, करीब आधा दर्जन विधायक एवं पूर्व विधायकों, पैरालंपिक विजेता, पूर्व अधिकारी एवं उद्योगपति की भी चुनावी साख दांव पर है।
congress की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा आज 15 अप्रैल को अलवर आएँगी तथा एक रोड शो में भाग लेंगी। प्रियंका गांधी सुबह हेलीकॉप्टर से अलवर आएँगी और लोकसभा के प्रत्याशी ललित यादव के समर्थन में अलवर शहर में रोड शो करेंगी। राजस्थान के भारतीय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने पार्टी के लोकसभा चुनाव को लेकर जारी संकल्प पत्र को मोदी की गारंटी के साथ सभी वर्गों के विकास एवं विकसित भारत का आधार बताया है। जोशी ने संकल्प पत्र पर अपनी प्रतिक्रिया में कहा कि पिछले दस वर्षों में प्रधानमंत्री narendra modi ने जो कहा वो करके दिखाया और ये ही मोदी की गारंटी है, इसलिए जनता का पूर्ण विश्वास मोदी पर है। उन्होंने कहा कि पाँच वर्षों में मुफ्त राशन सहित कई वादे संकल्प पत्र में हैं और ये एक बार फिर मोदी की गारंटी को साकार करने वाला है। भारतीय जनता पार्टी द्वारा जारी घोषणा पत्र पर प्रतिक्रिया देते हुए राजस्थान प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी द्वारा जारी घोषणा पत्र मात्र जुमलों का संकलन है। उसमें न तो भाजपा के 10 वर्षों के शासन का वास्तविक रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत हुआ है और न ही देश की मूलभूत समस्याओं, महँगाई व बेरोजगारी कम करने एवं जनता की अपेक्षाओं को लेकर कोई विजन नहीं है। डोटासरा ने कहा कि भाजपा के घोषणा पत्र में युवाओं को रोजगार, किसानों के लिए एमएसपी, श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी और महिलाओं के विकास हेतु कोई योजना नहीं है, ना ही कोई ठोस वादा भारतीय जनता पार्टी ने किया है। आम आदमी पार्टी ने रविवार को कहा कि 2024 लोकसभा चुनाव के लिए प्रधानमंत्री narendra modi ने भारतीय जनता पार्टी का घोषणा पत्र नहीं, जुमला पत्र जारी किया है। आपके वरिष्ठ नेता आतिशी ने भाजपा के संकल्प पत्र को जुमला पत्र करार दिया है। उन्होंने कहा कि जुमला पत्र के जरिए भाजपा द्वारा पिछले 10 सालों में पूरे न किए गए वादों का कच्चा चिट्ठा पूरे देश के सामने आ गया है। उन्होंने कहा कि मोदी और भाजपा ने पिछले 10 सालों में देश के लोगों को अपने जुमलों से बस धोखा देने का काम किया है। अगर 10 साल में काम किया है तो उसके आधार पर वोट मांगकर दिखाएं, 10 साल के वादों के आधार पर नहीं। bjp ने देश की जनता से वादा किया है कि इस आम चुनाव में जीतकर सत्ता में आने पर 70 वर्ष से अधिक आयु के सभी वर्गों के बुजुर्गों को आयुष्मान भारत योजना के तहत 5 लाख रुपए तक के निःशुल्क उपचार की सुविधा दी जाएगी। प्रधानमंत्री narendra modi ने यहां पार्टी मुख्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में लोकसभा चुनावों के लिए भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र मोदी की गारंटी संकल्प पत्र 2024 को जारी करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि भाजपा ने संकल्प लिया है कि 70 वर्ष की आयु से ऊपर के हर बुजुर्ग को आयुष्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा। 70 साल से ऊपर का हर बुजुर्ग, चाहे वो गरीब हो, मध्यम वर्ग हो या फिर उच्च मध्यम वर्ग से ही क्यों ना हो, उन्हें 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा मिलेगी। congress के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने रविवार को कहा कि भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र और narendra modi के भाषण से महँगाई और बेरोजगारी गायब है। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि भाजपा के घोषणा पत्र और प्रधानमंत्री के भाषण से महँगाई और बेरोजगारी गायब है। उन्होंने आरोप लगाया कि लोगों के जीवन से जुड़े सबसे अहम मुद्दों पर भाजपा चर्चा तक नहीं करना चाहती। राजसमंद में रविवार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती हर्षोल्लास के साथ मनाई गई। इस अवसर पर 100 फीट रोड पर स्थित डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सर्किल पर कार्यक्रम आयोजित कर डॉक्टर भीमराव के आदर्शों को याद किया गया। कार्यक्रम में कलेक्टर डॉक्टर भंवरलाल और एसपी मनीष त्रिपाठी ने डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर नमन किया और उनके आदर्शों को याद किया। इस दौरान एडीएम नरेश बुनकर, एएसपी महेंद्र पारेख, नगर परिषद आयुक्त ब्रजेश राय आदि ने माल्यार्पण किया।
लोकसभा चुनाव से पहले रविवार को जयपुर में पद्म भूषण पंडित विश्व मोहन भट्ट, पद्मश्री कालबेलिया डांसर गुलाबो सपेरा समेत आठ पद्म अवार्डी ने bjp ज्वाइन की। उनके साथ डूंगरपुर क्रिकेट एसोसिएशन के सेक्रेटरी सुशील जैन, प्रदेश congress के पूर्व महासचिव रुपेश कांत व्यास समेत 12 से ज्यादा लोगों ने भी भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। इस दौरान गुलाबो सपेरा ने कहा, देश में मोदी सरकार के कार्यकाल में महिलाएं और बेटियां सम्मान से आगे बढ़ रही हैं। इसे देखकर bjp में आने का फैसला किया है। मैं चाहती हूं कि और भी लोग भारतीय जनता पार्टी में शामिल हों ताकि देश का विकास हो सके। राजस्थान में राजसमंद से भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा प्रत्याशी महिमा कुमारी मेवाड़ ने कहा कि लोकसभा चुनाव किसी व्यक्ति का चुनाव नहीं है, ये राष्ट्रीय अस्मिता और गौरव का चुनाव है। पूर्व मेवाड़ राजघराने की बहू महिमा कुमारी ने आज संसदीय क्षेत्र में फरारा महादेव में आयोजित सभा को संबोधित करते हुए कहा कि ये सत्य और स्वाभिमान का चुनाव है, हमें सत्य का चुनाव करना है, तभी श्रेष्ठ का चुनाव होगा। जालौर में डिप्टी सीएम दिया कुमारी ने रविवार को भाजपा प्रत्याशी लुम्बाराम के समर्थन में सभा की। डिप्टी सीएम के साथ कानून मंत्री जोगाराम भी जालौर पहुंचे। भीनमाल रोड पर स्थित बागरा में सेठ सांवरिया मंदिर में दिया कुमारी ने जनसभा को संबोधित किया। इसके बाद वे जालौर शहर पहुंचे और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा को माला पहनाई। जालौर के बागरा पहुंचे डेप्यूटी सीएम व कानून मंत्री जोगाराम पटेल का बागरा भाजपा मंडल की ओर से स्वागत किया गया। जनसभा को संबोधित करते हुए डेप्यूटी सीएम ने कहा, इस बार जालौर में एक तरफ congress के प्रत्याशी हैं जो पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे के रूप में पहचान रखते हैं, जो कभी कार्यकर्ता व जनता के बीच नहीं आए, और दूसरी तरफ भाजपा प्रत्याशी लुम्बाराम हैं जो हमेशा जनता के बीच रहते हैं। दिया कुमारी ने congress की ओर इशारा करते हुए कहा कि भाजपा एकमात्र ऐसी पार्टी है जो वंशवाद नहीं करती। सहायक रिटर्निंग अधिकारी चूरू एसडीएम विजेंद्र सिंह ने रविवार शाम केंद्रीय विद्यालय में मतदान केंद्र संख्या 170 पर वोटर इन्फॉर्मेशन स्लिप वितरण केंद्र का अवलोकन किया। उन्होंने विद्यालय में मतदान दलों की रवानगी स्थल पर व्यवस्थाएं देखी और आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि मतदान दलों की रवानगी के लिए सभी व्यवस्थाएं समुचित ढंग से प्रबंधित की जाए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।